घोड़े से खींची जाती थी। और नब्बे साल बीत जाने के बाद भी वहाँ के हालात में कोई सुधार नहीं हुआ। वही ट्रेन आज भी चल रही है और लोगों को, लोगों के काम आ रही है। आज भी उस इलाके में कोई दूसरा साधन नहीं है। लोग इसी ट्रेन में बैठ कर के जाते हैं और इसी से वापस आते हैं। और एक ही पटरी है, उसी पटरी पर एक ट्रेन इधर से जाती है और एक ट्रेन उधर से आती है। गाँव के घोड़े को जो गाँव, जो चलाने वाला है, वो अपना घोड़ा जोतता है और घोड़े से ट्रेन को खींचता है। इतनी ख़राब हालत पाकिस्तान की आज है कि उस इलाके में आज भी कोई आधुनिक साधन ट्रांसपोर्ट का नहीं है। सवारियों से जो सवारियाँ आती हैं वो उसमें बैठ जाती हैं और उन्हें लेकर के।